अयूब के पुस्तक अध्याय छे फिर अयूब ने कहा भला होता कि मेरा खेद तौला जाता और मेरी सारी विपत्ती तुला में धरी जाती क्योंकि वह समुद्र की बालू से भी भारी ठहरती इसी कारण मेरी बाते उतावली से हुई है क्योंकि सरोशक्तिमान के तीर मेरे में पैठ गया है परमश्वर की भैंकर बात मेरे विरुद्ध पांती बांधे है जब बनेल गधे को घास मिलती तब क्या वह रेंगता है और बैल चारा पाकर क्या डाकारता है जो फीका है वह क्या बिना नमक खाया जाता है क्या अंडे की सुफिदी में भी कुछ स्वाध ह जिन वस्तों को मैंने छुना भी नहीं चाहा वही मानों मेरे लिए घिनोना आहार ठैरी है भला होता कि मुझे मुह मांगा पर मिलता और जिस बात की मैं आशा करता हूँ वह परमिश्वर मुझे दे देता कि परमिश्वर प्रसंद न होकर मुझे कुछल डालता और हाथ इसकारन से उचल पड़ता, क्योंकि मैंने उस पवित्र के वचनों का कभी इनकार नहीं किया, मुझ में बल ही क्या है कि मैं आशा रखू और मेरा अंतही क्या होगा कि मैं धीरज रखू, क्या मेरी दुरता पत्थरों कीसी है, क्या मेरा शरीर पीतल का है, क्या मैं निराधार नहीं हूँ, क्या काम करने की शक्ती मुझ से दूर नहीं हो गई, जो निराश है, उस पर तो प्रडोसी को कुरुपा करनी चाहिए, और उस पर भी जो सरोशक्तिमान का भय मानना छोड़ देता है, मेरे भाई, नाले के समान विश्वाजगाती हो गए है, बरन उन नालों के समान जिनकी धार सुख जाती है, और वे बरफ के कारन काले से हो जाते हैं, और उनमें हिम चिपा रहता है, परन्तु जब गर्मी होने लगती, तब उनकी धाराए लोप हो जाती है, और जब कड़ी धूप पड़ती है, तब वे अपनी जगह से उड़ जाते हैं, वे घुमत सुख जाती और सुनसान स्थान में भहकर नाश होती है तेमा के बंजारे देखते रहे और शबा के काफिले वालों ने उनका रास्ता देखा वे लज्जित हुए क्योंकि उन्होंने भरोसा रखा था और वहां पहुँचकर उनके मुख सुख गए उसी प्रकार अब तुम भी कुछ न रहे मेरी विपत्ति देखकर तुम डर गए हो क्या मैंने तुमसे कहा था कि मुझे कुछ दो वा अपने संपत्ति में से मेरे लिए घूज दो वा मुझे सताये वालों के हाथ से बचाओ वा उपद्रव करने वालों के वैश से छुडालो मुझे शिक्षा दो और मै समझाओ कि मैंने किस बात में चूक की है सक्चाई के वचनों में कितना प्रभाव होता है परन्तु तुम्हारे विवाज से क्या लाब होता है क्या तुम बाते पकड़ने की कलपना करते हो निराश्चन की बाते तो वायू किसी है तुम अनाथों पर चिक्ष डालते और अब कुपा करके मुझे देखो निश्च मैं तुम्हारे सामने कदापी जूट न बूलूँगा फिर कुछ अन्याय न होने पाए फिर इस मुकद्यमे में मेरा धर्म जो कत्यों बना रहे मैं सत्पर हूँ क्या मेरे वचनों में कुछ कुटिलता है क्या मैं दुष्टता नह इपाई चाता